दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल पे। मैं रोहित आप सभी के साथ। मुझे उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और देखिए अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह निफ्टी का चार्ट ओपन किया है। निफ्टी का चार्ट अगर आप देखोगे तो काफ़ी ज़बरदस्त चार्ट आपको देखने को मिलेगा। देखिए सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जितनी भी मैं आपसे बात करता हूँ वो पूरे लेवल टू लेवल बात करता हूँ, ठीक है। ऐसा नहीं है कि कहीं पर भी मैंने आपको कुछ भी बता दिया। यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ों को अपन यहाँ पर नोटिस करेंगे, फिर उसके बाद समझेंगे कि हाँ भाई मार्केट में क्या हो सकता है। सबसे पहले तो देखिए जो ट्रेंड लाइन मैंने आपके लिए देखिए ड्रॉ किया था, इसको अपन और आगे बढ़ाना चाहेंगे क्योंकि मार्केट भी आगे बढ़ चुका है, ठीक है। दूसरा जो मैंने आपको सपोर्ट बनाया था इसको भी अपन आगे बढ़ाना चाहेंगे क्योंकि मार्केट आगे बढ़ चुका है। जो मैंने आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस आगे बढ़ाए। अब एक ये भी मैं आपको आगे बढ़ाना दिखाऊंगा, इसको मैं आगे बढ़ा देता हूँ क्योंकि ये भी आपका बाज़ार आगे बढ़ चुका है, ठीक है। ये मैंने आपको तीन लाइन आगे बढ़ाई है। अब यहाँ पे देखिए दो चीज़ें मैं आपको और समझाना चाहूँगा कि पंद्रह तारीख वो तारीख थी, यहाँ पे देखिए एक ब्रेकआउट आपको मिला था। ये वाले आपको लेवल पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको एक ब्रेकआउट दिखाई दिया था क्योंकि मार्केट अभी तक देखिए जिस लेवल पे काम कर रहा था वो लेवल मैं आपको दिखाना चाहूँगा इस जगह कि मार्केट देखिए यहाँ पे जो आपको दिखाई दे रहा था वो सत्रह हज़ार चार सौ चालीस पे आपको काम करते हुए दिखाई दे रहा था और ये वही प्राइस है जिस प्राइस से मार्केट में एक तेज़ी आई थी। यानी अगर मैं मार्क कर दूँ तो यहाँ पे आपको एक बढ़िया तेज़ी देखने को मिली थी जो कि कहीं ना कहीं बाज़ार में देखिए इस जगह सत्रह हज़ार आठ सौ के लेवल तक बाज़ार गया था। और ये डेट मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए जब बीस तारीख, ठीक है, बीस तारीख के आसपास ये बाज़ार इस लेवल के आसपास था। फिर उसके बाद क्या हुआ कि बाज़ार ने बाईस तारीख को ये सपोर्ट बनाया, जब वही सपोर्ट है जो मैंने अभी आपको देखिए इस जगह ड्रॉ किया था, जिस सपोर्ट आपको दिखाई देगा, जब वही वाला सपोर्ट आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे जो मैंने आपको ड्रॉ किया था। इस सपोर्ट की वैल्यू भी मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। इस सपोर्ट की वैल्यू थी सत्रह हज़ार तीन सौ के समथिंग की इसकी वैल्यू थी। सत्रह हज़ार तीन सौ से देखिए अगर आप देखोगे तो इसमें एक गैप भी बना था, ये गैप आपको दिखाई देगा इस जगह। इस गैप बनने के बाद देखिए बाजार ने कंटिन्यू अगर आप देखोगे तो इसने जो हाई मारा वो कहीं ना कहीं देखिए इस जगह सत्रह हज़ार नौ सौ के आस समथिंग का हाई मारा। यानी अगर मैं बात करूं इस प्राइस से लेके इस प्राइस तक जो इसमें तेज़ी देखने को मिली वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि छह सौ पॉइंटों के आसपास की तेज़ी देखने को मिली। उसके बाद देखिए बाजार ऊपर कंसोलेट किया, जो मैंने आपको बॉक्स भी बनाया था, अगर आपको दिखाई दे रहा होगा तो ये एक बॉक्स बना हुआ है। उस टाइम मैंने आपसे बोला था कि भाई आप दो लेवलों को बिल्कुल पकड़ के काम कीजिए, ऊपर की साइड सत्रह नौ सौ और नीचे की साइड आपको देखने को मिलेगा सत्रह हज़ार आठ सौ का लेवल। यानी अगर मैं बात करूं तो सौ से डेढ़ सौ पॉइंट की जो रेंज आपको बनते हुए दिखाई दे रही थी। मैंने आपसे बोला था कि भाई बाज़ार अगर इसके अंदर काम कर रहा है, इसके अंदर काम करने के बाद अगर बाज़ार ऊपर की साइड ब्रेकआउट देता है तो हम ऊपर काम करेंगे, अगर बाज़ार नीचे की साइड ब्रेकआउट देता है तो हम नीचे काम करेंगे। दोनों कंडीशन मैंने आपको समझाया था, आप मेरी वीडियो जाके देख सकते हो। यहाँ पे आपको 27 तारीख की हमारी वीडियो जाके देख लीजिए। अब देखिए, अब यहाँ पर मेन चीज़ आपको निकल के आ रही
तो हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन होना है तो हमारे साथ नया अकाउंट ओपन कीजिए, Angel, Zerodha, Upstox, L S W, I I F L किसी भी एक में अकाउंट ओपन कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। निफ्टी बैंक निफ्टी के यहाँ पे कॉल अपडेट किए जाते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
कि भाई जो आपका जो सपोर्ट होता है वो आने वाला रेजिस्टेंस हो जाता है, जो हमारी वीडियो कंटिन्यू देखते हैं उनको पता है। देखिए जी अभी तक क्या था, इसकी वैल्यू जो क्या थी इस जगह आपकी सपोर्ट की वैल्यू थी, ये सपोर्ट था कौन सा, सत्रह हज़ार आठ सौ, ये आपको सपोर्ट था। लेकिन अब इसकी वैल्यू क्या हो चुकी है, आपकी रेजिस्टेंट की वैल्यू हो चुकी है। अब ये आपका क्या हो चुका है, रेजिस्टेंट हो चुका है। क्योंकि अगर आप देखोगे तो देखिए यहाँ पे आपको दिखाई देगा तीस तारीख, उनतीस तारीख को देखिए इसने ऊपर जाने की कोशिश की, नहीं गया। एक तारीख के आसपास भी इसने देखिए ऊपर जाने की कोशिश की, नहीं गया। क्यों नहीं गया भाई, जाना था ऊपर, इसलिए नहीं गया क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक बड़ा रेजिस्टेंस है, ठीक है। उसके बाद उसके बाद के देखिए एक और चीज़ मैं आपको समझाना चाहूँगा। अब ये देखिए नीचे की साइड जा रहा है, जो हमने ट्रेंड लाइन खींचा था ना उसके साथ नीचे, मतलब जहाँ से जब आपकी पंद्रह तारीख से लेके अभी तक मैंने आपको पूरा समझा दिया। अब इसमें एक चीज़ आप समझें कि एक गैप इसमें बन चुका है इस जगह, जो कि गैप मैं आपको दिखाना चाहूँ, कम से कम इसमें जो गैप बना है वो यहाँ पे सत्तर से लेके अस्सी पॉइंटों के आसपास गैप बना है, ठीक है। इस चीज़ को आप समझें। अगर बाज़ार ऊपर की साइड जाता भी है तो इसमें हमको क्या रेजिस्टेंस देखने को मिलता है आपकी बार, इसमें हमको रेजिस्टेंस देखने को मिलता है सत्रह छः सौ का। एक बात हमको जो पता चल चुकी है भाई, सत्रह छः सौ का एक रेजिस्टेंस है। और नीचे की साइड अगर मैं लेके आऊँ, इसको मैं नीचे की साइड लेके आऊँ तो नीचे की साइड अगर मैं बात करूँ तो सत्रह तीन सौ के आसपास का नीचे है। यानी हमको दो चीज़ें इस जगह पता चल चुकी है कि भाई इसकी जो रेंज है, मार्केट की जो रेंज है वो रेंज रह सकती है इस जगह 300 पॉइंटों के आसपास, ठीक है। ऊपर की साइड अगर मैं बात करूँ रजिस्टेंस तो इस जगह आपको रजिस्टेंस देखने को मिलेगा सत्रह छः सौ का, और अगर मैं सपोर्ट की बात करूँ तो सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा सत्रह तीन सौ का, ठीक है। ये आपकी रेंज है। अब आगे कैसे काम करना है उसको समझ लेते हैं अपन। अब देखिए, अब मैंने आप सभी के सामने वन आवर्स का चार्ट ओपन किया। वन आवर्स के चार्ट पे आपको जो चीज़ें क्लियर नहीं हो रही है वो यहाँ पे आपको क्लियर देखने को मिलेगी। देखिए चार्ट काफ़ी सिंपल है, मैंने काफ़ी सिंपल तरीके से इस चार्ट को बनाया है। यहाँ पे देखिए दो चीज़ें आपको सिंपल देखने को मिलेगा। ये चार्ट में आपको दिखाई दे रहा है कि बाज़ार आपका ऊपर की साइड जा रहा है। इस जगह अगर आप देखोगे तो ये बाज़ार आपका ऊपर की साइड जा रहा है, ठीक है। ये आपका सपोर्ट ले रहा है, देखिए ये सपोर्ट ले रहा है, इस सपोर्ट को लेते लेते ऊपर गया।
यहाँ पे आपको समझ में आ रहा है कि भाई चार्ट आपका इस जगह बेरिश है और देखिए बाजार नीचे की साइड आ रहा है, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस ले रहा है। देखिए जो जो चीज़ें यहाँ पे थी उसका उल्टा है। यहाँ पे क्या हो रहा है, आपका सपोर्ट हो रहा है, ये आपका सपोर्ट हो रहा है, और यहाँ पे क्या हो रहा है, रेजिस्टेंस हो रहा है, ठीक है। सिंपल सी बात है, देखिए आपको ज़्यादा दिमाग लगाना ही नहीं है। अब दो चीज़ें और समझो कि भाई देखिए बाजार वन आवर्स का चार्ट है, यानी एक कैंडल एक घंटे की है। आप यहाँ पे देखिए मार्केट जब आपका ओपन हुआ और मार्केट ओपन होने के बाद इसमें जो गैप बना, ठीक है, गैप जो मैंने अभी आपको बताया था कि भाई सत्तर से लेके अस्सी पॉइंटों का गैप है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक कैंडल, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात घंटे, सात घंटे बाजार ने इसको पार करने में लगा दिया। यानी अगर मैं बात करूं तो बाजार एक लेवल को पार नहीं कर पाया ऊपर की साइड, जो कि था सत्तर हज़ार पाँच सौ पचास का। सत्तर हज़ार पाँच सौ पचास के लेवल को ऊपर की साइड पार नहीं कर पाया। आप सोचिए सात घंटे, सात घंटे इसने लिया। और नीचे की साइड अगर मैं बात करूं तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ठीक है, नीचे ही सात घंटों में बाजार ने नीचे के लेवल को पार नहीं किया, जो कि था सत्तर हज़ार चार सौ पचास। अब इन दोनों की रेंज अपन निकालें तो इन दोनों की रेंज आपकी निकल के आती है सौ पॉइंटों की, ठीक है, सौ पॉइंटों की रेंज निकल के आई। तो यहाँ पे अपन समझ लेते हैं कि भाई अब बाज़ार में कैसे काम करना चाहिए। देखिए ये तो हमारा रजिस्टेंस है, अगर बाज़ार गैप अप ओपन देता है इस जगह, जो कि मैंने आपको बताया, अगर बाज़ार इस जगह सत्रह छः सौ के आसपास मिलता है आपको, तो आप क्या सोच रहे हो इस जगह सीई बाइंग करने की? बिल्कुल नहीं, आपको सीई बाइंग नहीं करना चाहिए, आपको बाइंग करना चाहिए इस जगह पीई, ठीक है। इस जगह आपको मिलता है तो आपको पीई बाइंग करना चाहिए, ठीक है। इस लेवल पे कंडीशन क्या है, कंडीशन मैं आपको बताता हूँ। एक कैंडल है आपकी, आप कैंडल मत पूछिए क्योंकि वन आवर्स के चार्ट पे, तो हम वन आवर्स के चार्ट पे बात करें। कैंडल आपकी जो ओपनिंग होती है, ओपनिंग होने के बाद क्लोजिंग, ये क्लोजिंग है सत्रह छः सौ के ऊपर नहीं होना चाहिए। मैंने क्या बोला, नहीं होना चाहिए। अगर ये क्लोजिंग नहीं होती है तो हम उस जगह पीई बाइंग कर सकते हैं। हमारे फिर जो टारगेट होंगे, पहला टारगेट तो देखिए इस जगह आपका जो रहेगा वो सत्तर हज़ार पाँच सौ पचास का। सत्तर हज़ार पाँच सौ पचास का क्यों बोला मैंने, क्योंकि लॉजिक है यहाँ पे जो आपका रेजिस्टेंस था उसका। दूसरा टारगेट हमारा होगा, जो बड़ा टारगेट मैं आपको दे रहा हूँ इस जगह सत्तर हज़ार सत्तर हज़ार चार सौ पचास का, वो भी मैंने लॉजिक के साथ दिया है क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे यहाँ पे सपोर्ट था, ठीक है। टोटल टारगेट जो आपको देखने को मिलेंगे वो देखिए एक सौ पचास पॉइंटों के आपको टारगेट देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब दूसरा सवाल आता है कि भाई बाइंग कहाँ पे करना चाहिए। अब ये तो आपने बता दिया है कि भाई सेलिंग कहाँ पे करना है और हमको देखिए पीई कहाँ पे बाइंग करना है, लेकिन आपके मन में एक बात समझ में आती होगी कि भाई इस जगह हमको सीई कहाँ पे बाइंग करना है।
सीई कैसे बाइंग करके हमको चलना है, ये आप सभी लोगों के मन में सवाल है, तो इसको भी अपन क्लियर कर देते हैं। अब सीई बाइंग करने के लिए आपको दो चीज़ें समझना है कि आप कैसे कंफर्टेबल हो। अगर आपको दो सौ रुपये की कोई चीज़ मिलती है या कोई स्टॉक मिलता है, आप उसको बाइंग करने में कंफर्टेबल हो, आपको लगता है कि भाई मैं 200 का भी बाइंग कर सकता हूँ और 200 का अगर इस जगह 300 जाएगा तो मैं इस जगह भी बाइंग करता हूँ, ठीक है। ये आप इसमें कंफर्टेबल हो कि भाई दो सौ रुपये का है, इस पर मैं बाइंग नहीं करूँगा, मुझे थोड़ा और सस्ता चाहिए। अगर ये 200 का मुझे 100 में मिल जाएगा तो यहाँ पे मुझे सौ रुपये सस्ता मिला, और 100 का अगर मैं 300 में बाइंग करता हूँ तो जो पहले मुझे सौ, सौ पॉइंटों का प्रॉफिट होता था वो अब मुझे 200 पॉइंटों का प्रॉफिट हो जाएगा, क्योंकि मैंने 100 और सस्ता लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाइंग करने के लिए मैं आपको लेवल बता देता हूँ। आप अगर उस लेवल से बाइंग करोगे तो मुझे लगता है एक कंफर्टेबल आपके मन में आएगा, जो कि था इस जगह सत्रह हज़ार तीन सौ, सत्रह हज़ार तीन सौ के आसपास। अब देखिए अगर मैं करंट प्राइस से बात करूं तो करंट प्राइस कम से कम इस जगह, जो मैं इस जगह आपको लिखना चाहूँगा, कहाँ पर लिखूँ, इस जगह देखिए ढाई सौ पॉइंट आपको नीचे, अगर ढाई सौ पॉइंट आपको नीचे बाज़ार मिलता है तो वहाँ पे हम सीई बाइंग कर सकते हैं। अब देखिए मुझे नहीं पता है कि भाई ये ढाई सौ पॉइंट आपको नीचे मिलेगा कि नहीं मिलेगा इस सपोर्ट पे, लेकिन अगर मिलता है तो अच्छी बात है। वहाँ पे क्या है, हमारा जो लॉस होने की कंडीशन है, जो हमको लॉस हो सकता है उस लॉस होने की कंडीशन कम है, ठीक है। लॉस हो सकता है लेकिन कंडीशन कम है। अगर हम अपने लॉस को कम कर सकते हैं तो क्यों ना करें लॉस को कम, ठीक है। तो इस जगह हम देखें सत्रह तीन सौ के आसपास अगर बाज़ार मिलता है तो यहाँ पे हम सीई बाइंग कर सकते हैं। और हमारे जो टारगेट होंगे, सबसे पहला जो टारगेट होगा वो टारगेट होगा सत्तर हज़ार चार सौ का पहला टारगेट। दूसरा टारगेट की अगर मैं बात करूं तो सत्तर हज़ार पाँच सौ का दूसरा टारगेट, और तीसरे टारगेट की अगर मैं बात करूं तो तीसरा टारगेट छोटा सा होगा जो होगा सत्तर हज़ार पाँच सौ पचास का। अब आपको समझ में आया कि जब 550 ही मैंने क्यों बोला, इस जगह 600 क्यों नहीं बोला, क्योंकि 550 का हमारा इस जगह सपोर्ट है जो कि आने वाला हमारा रजिस्टेंस बन जाएगा। बाज़ार अगर नीचे से हम बाइंग करेंगे ऊपर की साइड तो ये हमको रजिस्टेंस की वैल्यू में मिलेगा, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, आपका जो भी सवाल है मुझे कमेंट में कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम। टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए।